तो मद्रप्रदेश में आपको क्या लगता है काटे की टकर है या जैसा कि बहुत सारे ओपिनियन पूल्स कह रहे हैं कि वहां कॉंग्रेस निकल जाएगी आप कहनी सकते हैं मुझे तो लगता है बहुत काटे की टकर है और उसकी बज़ाए अगर आप दोनों लीदर की बटे में काफी हत्तर दिखाई पड़ते हैं सामाजिक आर्थिक आधार पर गरीब मुझे लगता है कॉंग्रेस के साथ जादा दिखते हैं उन्हें लगता है कि सरकार बदलनी चाहिए कॉंग्रेस के साथ रहना चाहिए और अमीर और मध्यमबर्द के वोटर हैं वो आपको ब दिखाई पड़ते हैं काफी हद तक मुझे लगता है बहुत शार्फ डिविजन है बीजेपी और कॉंग्रेस के बीच में हर विशे पर आपको शार्फ डिविजन दिखाई पड़ेगा इसी के लिए मेरे लिए कहपाना तो बहुत मुश्किल है कि कि इस रेस में थोड़ा यह ज्यादा दिखाई पड़ता है अब उसके कई कारण रहे होंगे मुझे लगता है कि जो सरकार की जो स्कीम से राज्यतरकार की वो रोल आउट करने में थोड़ी देरी किये सरकार ने तो उसकी रीच उतनी नहीं है जितनी की लाड़ली लक्ष्मी योजना यहां थी जैसे मद्य प्रदेश में अगर सरकार से थोड़ी बहुत भी अगर नाराज की है थोड़ी बहुत भी अगर नाराज की है उसकी भरपाई केंद्र की मोधी सरकार कर रही है क्योंकि मोधी सरकार से लोगों की की संतुस्टी बहुत ज्यादा है तीनों राज्चियो सरकार ने 36 में अच्छा भी काम किया लेकिन अगर बीजेपी चुनौपती दे रही है तो उसकी वज़ा राज्जी की बीजेपी ना भी हो तो केंद्र सरकार का जो काम है उसके चलते काफी बड़ी संख्या में लोग यह कहते हैं अपने आपको बीजेपी के साथ खड़े होते दिखाई पड़ते हैं तो इस बज़े से राज्जियों में एक तरह से बीजेपी और कॉंग्रेस मुकाबला कर रही है कोई एक तरफा चुनाओ ऐसा नहीं देखता है अब हो सकता है आप कह सकते हैं कि चर्टिजगण में तो आमोमन यह माना जा रहा है कि कॉंग्रेस आगे तरफा चुनाओ नहीं है नहीं तो बीजेपी कम्जोर दिखाई पड़ती है कि एक दो आंकड़े पेश करूंगा और इसके बाद मुझे लगता दर्शिकों को स्वैम नेड़े लेना चाहिए कि कैसी स्थिती दिखाई पड़ती है अगर आप देखें त्यलंगाना में और कॉंग्रेस दोनों के बीच में साड़े अठारा पर्चेंट वोट का डिफरेंस ने सिर्फ चुनाव ही नहीं जीता था बड़ी तादा बड़ी बड़ी भारी जीती है जिसको कते मैंसे विक्ट्री अगर इतनी बड़ी विक्ट्री किसी पार्टी ने की है पिछले चुना तो बार बार यह लगता था कि भाई समाजवादी पार्टी बहुत अच्छा बहुत अच्छा लेकिन गयारा पर्थिन का पिछले चुनाव में और मुझे लगता था उस बाद कि भरपाई कर पाना इनके लिए मुश्किल होगा तेलंगाना में भी मुझे कुछ ऐसा ही होता ौबार दिखाई पढ़ता है का प्रदर्शन अच्छा कर रही है लेकिन क academies क्या अफारा प्रतिक का फास्ला तैक कर पाएग बड़ा प्र 보시면 सत्य हिंदी का डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर कि यारत। ौगल प्ले स्टोर स्टोर चरें ंगा है अगि प्लाई गयागै झाल झाल